हेलो एवरीवन, I hope आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। वैसे कैंडिडेट जो ctet और btet क्वालिफाइड हैं, जो कई दिनों से लगातार चार वर्षों से लगातार चार वर्षों से सेवन फेज जो है टीचर बहाली सेवन फेज जो है उसके लिए वेट कर रहे हैं और लगातार धरने पे बैठे हुए हैं, उनके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी आने वाली। तो इस वीडियो में हम लोग वही जानेंगे कि आखिर है क्या और क्या अपडेट आई है सेवन फेज से, उसके बारे में हम लोग जानेंगे। जैसे अब धीरे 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 सेवन फेज के जितने भी कैंडिडेट हैं उनके लिए पटरी गाड़ी जो है धीरे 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 पटरी पे आ रही है, यानी इसका काम प्रोसेस में आगे बढ़ रहा है और धीरे धीरे सारे अपडेट आते जा रहे हैं। ठीक, और शिक्षा मंत्री ने खुद ट्वीट किया है, ट्वीट के माध्यम से सारे चीज़ को बताया है। तो इस वीडियो में हम लोग उसी को जानेंगे। तो मैं आर के पाल आपका अपना चैनल Rpctetpoint में स्वागत करता हूं। चलिए जानते हैं वीडियो में कि इन्होंने ट्वीट क्या किया है, सेवन फेज से रिलेटेड ट्वीट क्या किया है। जैसे बहुत ही बड़ी खुशखबरी है अगर देखा जाए तो सेवन फेज के लिए, और जो कैंडिडेट वेट कर रहे थे। तो आइए एक पेपर के माध्यम से हम लोग जानने की प्रयास करेंगे कि क्या क्या है और क्या क्या इसमें आए हुए हैं, क्या क्या बातें निकल के सामने आई है। हालांकि देखा जाए तो बहुत ही जल्द इन्होंने जो बोला है वो चीज़ है, पहले देख लेते हैं मोटा मोटी चीज़ की क्या क्या लिखा है। देखिए, अड़तीस जिलों के नौ बानवे सौ बाईस नियोजन इकाई अब हो जाएगी बेमतलब। जैसे अड़तीस जिला में नौ हज़ार दो सौ बाईस नियोजन इकाई थी जिसका कोई मतलब नहीं है, और शिक्षकों पर सीधा नियंत्रण शिक्षा विभाग का होगा। पंचायत और नगर नगर निकायों का अधिकार खत्म। जैसे पहले जो बहाली होती थी वो क्या होती थी, पंचायत एवं नगर निकाय का उसमें अधिकार थे, यानी मुखिया भी इन्वॉल्व होते थे, नगर निकाय भी इन्वॉल्व होते थे, लेकिन इनके सब सबको ये खत्म हो जाएंगे। और पेपर के माध्यम से आया कि दो लाख से अधिक शिक्षकों की भर्ती अब आयोग से, इसके लिए क्या किया जाएगा कि आयोग बैठाया जाएगा और नगर निकाय पंचायत से नहीं होगा। ये बहुत अच्छी बात है, नगर निकाय पंचायत से नहीं होगा। आगे देखते हैं, आगे इसी में देखेंगे कि पुरानी व्यवस्था खत्म होगी, जिला जिला ही होगा शिक्षकों का कैडर, लेकिन जिला से ही क्या होगा मिलेगा। और फर्जी सर्टिफिकेट है वो कई शिक्षक पहले जो थे ना वो क्या हो जा रहे थे, इसकी ज़रूरत की पड़ रही है। तो फर्जी फर्जी शिक्षक जो थे पहले, थोड़ा सा जो मैं कर देता हूँ, देखिए फर्जी शिक्षक जो थे ना सर्टिफिकेट के आधार पर कई शिक्षक क्या हो रहे थे, झेल रहे थे, और इसको नियोजन इकाई के माध्यम से होती थी। लेकिन अब शिक्षकों की नियुक्ति जो है बीपीएससी या बीपीएससी के माध्यम से होगी और 2023 का लगभग नियमावली जो है वो प्रारूप लगभग तैयार हो चुका है और इससे अड़तीस जिलों में नियोजन इकाई होगी। मतलब सबको हटा के मात्र कितना कर दिया गया है इनको अगर देखा जाए तो सबको हटा के अड़तीस ज़िले में इसको कर दिया गया है ये, ठीक है। और इसकी स्वीकृति जैसे ही कैबिनेट में मिलेगी फरवरी के मंथ माह के अंत में, यानी इसी माह के अंत में क्या होगा, कैबिनेट की बैठक होगी और इसमें स्वीकृति मिल जाएगी। उसके बाद से बहाली प्रक्रिया दो से तीन तीन माह में क्या होगी, शुरू हो जाएगी, यानी ये स्टार्ट हो जाएगी। लगभग हाई स्कूल में सीटों की संख्या अगर देखा जाए तो एक लाख बाईस हज़ार, एक लाख बाईस हज़ार के रेंज में है और प्रारंभिक स्कूल में अस्सी हज़ार दो सौ संतावन के करीब में है। तेईस एवं शिक्षक क्रेडिट इतने पदों पे क्या किया जाएगा, बहाली किया जाएगा। अब पैमाना क्या होगा, सबसे बड़ी बात यह है, हम लोग देख सकते हैं नियुक्ति का पैमाना जो है सबसे असंभव में लोग इसी पे फंसे हैं कि पैमाना क्या होगा और कैसे पे क्या होगा। फिर हम देखेंगे कि कितने सीटें हैं। तो इसमें btet, ctet और stet के रिजल्ट में मिले अंक के आधार पर साठ प्रतिशत वैसे तो वही सिक्सटी बाई फोर्टी जो टेट में आया है उसका साठ परसेंट लिया जाएगा। और एकेडमिक जो है matric, PG, DElEd, BElEd ये जितना है इसका फोर्टी परसेंट वेटेज लिया जाएगा। और अंतिम तौर पे दोनों को क्या किया जाएगा, निर्धारित किया जाएगा, निर्धारित किया जाएगा और यहीं पे मेगा सूची बनेगा, यानी मेरिट लिस्ट बनेगा और फिर स्कूल आवंटित किए जाएंगे, ठीक। और इसके लिए एक और इम्पोर्टेंट बात है कि शिक्षकों की बहाली पंचायत और नगर नियोजन इकाई नहीं बल्कि आयोग के माध्यम से होगी। ये साफ बात है कि आयोग के माध्यम से होगी और ऑनलाइन एक ही आवेदन देना होगा। आवेदन पहले अलग अलग इकाई में अलग अलग जगह पे देना पड़ता था, लेकिन अब आवेदन एक ही देना पड़ेगा, लेकिन उसमें विकल्प रहेंगे। आवेदन में दिए गए विकल्प के अनुसार उम्मीदवार तय होगी। कैबिनेट से मंजूरी मंजूरी मिलने के बाद प्रकाशित किया जाएगा। नई व्यवस्था से शिक्षा गुणवत्ता बाहर बेहतर होगी, ये चंद्रशेखर प्रोफेसर चंद्रशेखर यानी हमारे शिक्षा मंत्री बोले हैं, माननीय शिक्षा मंत्री जो हैं। अब ये चीज़ देख लिए, अब देखते हैं कि इसमें आ, क्या क्या है और कहाँ कितने पद खाली हैं, इस चीज़ को हम लोग जान लेते हैं। तो देखिए, उच्च माध्यमिक उच्च माध्यमिक में देखा जाए तो नवासी हज़ार सात सौ चौंतीस पद हैं। माध्यमिक स्कूल में देखा जाए नौ दस में तो वो चौरासी एक सौ तिरानवे पद है। इलेवन ट्वेल्थ में उतना हो गया और हाई स्कूल में इतना हो गया और प्रारंभिक में अस्सी हज़ार दो सौ सत्तावन पद हैं, ठीक है। अब आयोग ने भर्ती कब की है इस चीज़ को हम जानेंगे। आयोग ने भर्ती कब की है, कितना कितना की है। सोलह हज़ार उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था, उन्नीस सौ निन्यानवे में नौ नौ हज़ार हुआ था और दो हज़ार दस में चौंतीस हज़ार पाँच सौ हुआ था। और अभी ये दो हज़ार उन्नीस से लेके दो हज़ार चौबीस होने जा रहा है, तेईस होने जा रहा है। इसके बीच में लगभग अड़तालीस हज़ार सीटें को सीटों को भरा गया है। बाकी दो लाख के करीब में सीटें पड़ी हुई हैं।
तो ये पूरा प्रोसेस था सेवन फेज का। और देख सकते हैं कई पेपर के माध्यम से मैंने कई कटिंग लिया है। ये तो डायरेक्ट प्रोफेसर जो ट्वीट किए थे, ट्वीट से मैंने लिया है। और ये देखिए इस पे काम चल रहा है, ये भी है पेपर, कई पेपर के माध्यम से अलग अलग है। फिर यहाँ पे देखिए वही पंचा पंचायती राज व्यवस्था यहाँ पे रहेगा नहीं, इससे नियुक्ति को क्या किया जाएगा, छीन लिया जाएगा और शिक्षकों की नियुक्ति आयोग ही करेगा। ये बहुत अच्छी बात है। और ढाई वही दो पॉइंट पच्चीस लाख शिक्षक की तकरीबन बहाल होंगे। और मेगा सूची कैसे बनेगी ये आप जान लिए, मैं बता दिया उस वीडियो में। और फ़ायदा क्या होगा इसे, ये देखिए एक ही आवेदन होगा, पैसे की कम ये होगी, पैसे कम लगेंगे और परेशानी कम होंगी। एक ही बार में आप आठ दस जितने भी इन ये देंगे, जिला वाइज ही होगा, उसी में आप अप्लाई कर सकते हैं। तो पेपर के माध्यम से ये सारी पेपर के माध्यम से ये सारी बातें निकल के आई, अलग अलग पेपरों में अलग अलग चीज़ से आई है, ठीक है। यहाँ पे भी देखिए शिक्षकों का बनेगा जिला संवर्ग, सातवें चरण लागू होगी नई व्यवस्था, यानी शिक्षकों के लिए बनेगा क्या, वही जिला संवर्ग बनेगा और सातवें चरण लागू होने से नई व्यवस्था होगी। और इसमें सेवा निरंतरता व संरक्षण का होगा स्पष्ट प्रावधान, मतलब जो ट्रांसफ़र के चक्कर में रहते थे दिक्कत होता तो वो नहीं पड़ेगा, अपने ही इकाई में रह सकते हैं। और सेवा इतिहास के संधारण को बनेगा वेब पोर्टल इसका बनेगा, केंद्रीकृत ऑनलाइन आवेदन होगा। और नियोजन इकाई की संख्या मात्र अड़तीस हो जाएगी और इसमें विशेष शिक्षक, प्रयोगशाला सहायक और अनुदेशक नियुक्ति भी प्रावधान में होंगे। तो ये बहुत ही बड़ा अपडेट है। तो ये बहुत ही बड़ा अपडेट है सेवन फेज से लेके सेवन फेज के टीचरों के लिए। तो आप लोग टेंशन ना लें और तैयार रहें, डॉक्यूमेंट्स को आप क्लियर करके रखें। मैं बहुत ही जल्द आपको बताऊंगा कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे और क्या क्या कैसे कैसे अप्लाई उसको करना है और कहाँ कहाँ आएगा। जैसे जैसे अपडेट आते रहेंगे वैसे वैसे मैं देते चलूँगा। जैसे रोज़ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ बातें निकल के इससे आ ही रही हैं, तो मैं अपडेट देते रहूँगा। आई होप आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा और आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। और मैं अब अपडेट ही रहूँगा और सेवन फेज से मैं जानकारी आपको देते रहूँगा। मिल लेते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखें। टेक केयर। जय हिंद, जय भारत।